इरान युद की टेंशन के बीच तुर्की के राश्पती ने नितनियाहू को नई धमकी देती है प्रेसिडेंट एर्दुआन ने इसराइल को दुन्या का दुश्मन बताते हुए बहुत जल्ड आक्शन लेने का ऐलान किया है अल्बानिया दौरे पर पहुँचे अर्दुआन की तरह इरान भी अब अरब देशों की गोल बंदी में जुटा हुआ है इस बीच साओधी क्राउन प्रिंस मुहमद बिन सल्मान की एक तस्वीर ने अमेरिका को दहला दिया है लेबनेन की तरफ से हेजबुला द्वारा दागे गए मिसाइल रॉकेट लगातार इसराइल को परिशान कर रहे हैं कुछ ऐसे मिसाइल या रॉकेट होते हैं जिनको हम जाने देते हैं उन पर अपने संसाधन को खर्च नहीं करते जिसकी वज़े से तबाही का जो मंजर हो आप देख सकते हैं यहांपर देखिए जैसे बं के धमाकों के साथ बेरूत की तस्वीर बदर रही है जैसे जैसे रॉकेट की बोचार से तलवीव की शकल बदल रही है उतनी ही तेजी से घाड़ी में खेमें बदल रहे हैं इसराइल के खिलाफ मोस्ट पाफुल ग्रुप बन रहा है इस ग्रुप में होड ये लगी है कि जल से जल एरान से दोस्ती की जाए और इसराइल के साथ अमेरिका को हद में लाया जाए कई तस्वीरें हैं जिन्होंने अमेरिका और इसराइल की टेंशन बढ़ा दिये तस्वीर नमबर वन देखिए जहां तुरकी नेवी का शिप लिबनान में एंट्री कर रहा है शिप पर तुरकी के किलर कमांडो अक्शन मोड में दिख रहे हैं दूसरी तस्वीर अलबानिया से आई है जहां प्रेजिडेंट अरदुआन इसराइल विरोधी गुट के विस्तार के लिए पहुँचे है तीसरी तस्वीर तो ऐसी है जिसने इसराइल और अमेरिका दोनों का थर्रा दिया है सौधी अरब के रियाद में क्राउन प्रिंस सल्मान से इरान के विदेशमंद्री की मुलाकात ने अरव वर्ल्ड में नए समीकरण पर मोहड लगा दी है वार्जोन में दिख रहे बारूदी तहलके से ज्यादत अपिशन तस्वीरों में है तेहरान में जल रहे इसराइल और अमेरिका के जंडे क्या कह रहे है क्या इरान ने सौधी अरब को साथ लिया है प्रिंस सल्मान ने इरान के विदेश मंतरी से वार टेंशन कम करने का वादा भी किया है सौधी प्रिंस से मीटिंग के बाद इरान के विदेश मंतरी कतर का दोरा करेंगे खाडी में अमेरिका के सबसे करीबी दो मुल्क सौधी अरब और कतर को माना जाता है अगर ये दोनों देश इरान के खेमे में गए तो इसराइल का बचना मुश्किल होगा वजह ये भी है कि तुर्की जैसा ताकतवर देश अरब वर्ल्ड में फूट डाल कर खुद को खलीफा साबित करने में लगा है इस्रा Couole किक एल ये भूमे में एक बाहि झाभी तेशलो में नचे अर अरिश आया परिए जातुछिए आषकीज में तोन the day अने अ मेजिएएूम मेँ एर हमेशनाका एंनों इसरा इसन 1957 जैसे इस्राइब में आथ इसने आड्सा कर जाएं मैं इस वक्त इसराइल लिबनान के बॉर्डर के बेहद करीब एक गाउं में हूँ जहां आठ अक्टूबर को दो पहर एक बजे एक साथ कई दरजन रॉकेट से हिजबुल्ला ने हमला किया था और उनके निशान आप अब भी गाउं में जो घर है उनकी दिवारों पर देख सकते हैं चोटे चोटे छेद यहां पर हुए हैं हलाकि जो रॉकेट है वो गिरा था दूसरी बिल्डिंग पर यह देखिए सामने की जो बिल्डिंग है उस पर रॉकेट गिरा था और उसकी वज़ज़ से दिवारें काली पड़ गई अगर आप हिजबुल्ला के हमले में इसराइल को भारी नुकसान हुआ है आईडियेफ के टॉप कमांडर को नईम कासिम के लड़ाकों ने धेर कर दिया है इसराइल पोसिस की आलन बिल्डिंगेट की 5030 वी बिटालियन के साजट मेजर रोनी गनिजाते हिजबुल्ला के हमले में मारे हैं ग्राउंड बैटल में अब तक हिजबुल्ला ने इसराइल के 12 सोल्जर्स को धेर किया है अपने अफसर की मौत के बाद इसराइल ने हिजबुल्ला के दो कमांडर मार डाले है जिसमें एक एहमद मुस्तगा अलहाज अली और दूसरा मुहम्मद अली हमदान बताये गया यहां की धार्मिक मानिता के मुताबिक उनको भी शान्ती नहीं है और आप यहां पर देखिए कि यह पूरा कबरिस्तान टूटा फूटा यहां पर देखिए यह गवाही दे रही हैं तस्वीरें कि लोग जो हैं वो यहां पर अपने प्रियजनों को देखने आ रहे हैं को देखने आ रहे हैं के साथ मिलिटरी लीडर्शिप में जिहाद काउंसिल के मेंबर मुहम्मद हैदर को भी सैन्ने ओपरेशन का जिम्मा सौपा गया है वहीं हाशिम सैफुद्दीन की मौत के बाद हिजबुल्ला की पॉलिटिकल विंग का चीफ अब नईम पासिम को बनाये गया है नए कमांडरों की यही तिकड़ी नेतन याहू से नसरल्ला की मौत का बदला लेगी लेकिन अमेरिका के रहते यह मुम्किन नजर नहीं आ रहा है सूपर पावर्ण ने इसराइल को इतने हतियारों से लैस कर दिया है कि उसे युद्ध में परास्त करना हिजबुल्ला तो क्या कैई देशों के भूते की बात नहीं ब्राउन युनिवर्सटी के कॉस्ट ओफ वार प्रोजेक्ट की एक नई रिपोर्ट से पता चला है कि अक्तूबर 2023 से अब तक अमेरिका ने इसराइल पर 22.76 बिलियन डॉलर खर्च किये है अमेरिके हतियारों के आपूर्ती में लगबग 57,000 तोप खाने के गोले तोपो के लिए 36,000 राउंड गोला बारू, 20,000 M4A1 राइफल है 14,000 अंटी टैंक मिसाइल है और 8,700 MK 82 500 पाउंड बं शामिल है इसराइल के लडाकू जैट हो या फिर डिफेंस सिस्टम सब के सब सूपर पावर के बजट से चल रहे है इसराइल के आयरन डोम और डेविट स्लिंग एर डिफेंस सिस्टम के लिए अमेरिका ने 4 बिलियन डॉलर आयरन बीम लेजर एर डिफेंस सिस्टम के लिए 1.2 बिलियन डॉलर की मदद दी है अमेरिकन इसराइल को 14,100 MK-84 अंगाइडिट 2,000 बम, 3,000 जॉइन डाइरेक्ट अटाक मुनीशन, डम्टु स्मार्ट बम्ट ट्रांसफोर्मर किट, 3,000 हेलफायर मिसाइल, 2,600 धाइसो पाउंड जी बियू 39 छोटे बम, 1,800 M141 बंकर बस्टर बम, 3,000 नाइट वुजन 100 से ज्यादा स्काइडियो एक्स ब्रोन और 75 जॉइंट लाइट टेक्टिकल वेहिकल भी दिये हैं, इसराइल को एमेर्जंसी डिलिवरी के लिए 4.4 बिलियन डॉलर का बजट अलग से रखा गया है यानि पूरी दुनिया एक तरफ और इसराइल एक तरफ, अमेरिका इसराइल के साथ युद्ध में है, हर तरफ से है, चाहे हत्यार हो, चाहे बाहुबल हो, चाहे आटम बम हो, इसराइल को जिसकी जरूरत होगी सुपर पावर वो देगा, लेकिन युद्ध में कभी पर बैठे इसराइल को इरान और तुर्की जैसे दुश्मन देश कभी भी जला कर राह कर सकते हैं इरान ने एक अक्टूबर को इसराइल पर 200 मिसालों से हमले करके सभी को चौका दिया था तब से दुनिया भर के वार एक्सपर्ट्स ये देखने को बेचेन है कि इसराइल इरान से बदला कैसे लेता है अब लगभग 9 दिन बाद इसराइल ने ऐसा दावा किया है जो इरान के ताबूत में आकरी कील साबित हो सकती है इरान पर इसराइल बहुत बड़ा हमला करनी जा रहा है और उसकी तैयारी पूरी हो चुकी है हमले को तैयार इसराइल देखते रह जाओगे खामनेई एक अक्तूबर 2024 को भले ही इरान ने इसराइल पर 200 बलिस्टिक मिसाइल इंदाक कर दुनिया को चौका दिया हो लेकिन अब इरान के मिसाइल हमले के 9 दिन बाद खबर आ रही है कि इसराइल अब इरान का हाल हिजबुल्ला और हमास से भी बुरा करने जा रहा है इसराइल में पिछले 9 दिनों से एक ऐसे हमले की खौफनाक और भयानक तयारी चल रही है जिसके बारे में शायद इरान को पक्के तोर पर पता नहीं है इसराइल के प्रधान मंतरी नेतन याहू इरान पर हमला करने को लेकर अमेरिकी राष्टपती बाइडन से 50 मिनट तक बाच्चीत कर चुके हैं इदर इसराइल के रक्षा मंतरी यॉव गैलेंट ने इरान पर हमले का ऐसा इशारा किया है जिसने पूरे मिडलीस्ट में हडकम मचा कर रख दिया है दावा किया जा रहा है कि इसराइल के इस हमले की बनक मिलने के बाद से इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई की रातों की नीद उड़ गई है जरा देखे इसराइल के रक्षा मंत्री यॉव गैलेंट ने क्या कहा है इरान को समझ नहीं आएगा क्या हुआ और कैसे हुआ यॉव गैलेंट ने कहा कि इरान पर इसराइल का हमला घातक और सटीक होगा और इस हमले कि इरान को बनक तक नहीं होगी इरान को समझ नहीं आएगा कि क्या हुआ और कैसे हुआ यॉफ गैलन का ये बयान इसराइल पर इरान के मिसाइल हमलों के जवाब में आया है सूत्रों की माने तो इसराइल इरान के प्रमुक तेल ठिकानों को निशाना बनाने की योजना बना रहा है माना जा रहा है कि यह हमले इरान के अर्थविवस्ता को गहरा नुक्सान पहुचाने के लिए हुँगे तोकि इरान की बड़ी आर्थिक ताकत उसके तेलशेत्र है इसके अलावा इसराइल इरान के परमानू ठिकानों पर भी बहुत बड़ा हमला कर सकता है पचास मिनट में हुई सीक्रेट डील उला दो इरान के अट्मी ठिकाने लगबख सौ घंटे से दुनिया भर की मीडिया में ये दावे किये जा रहे हैं कि इरान ने जमीन के नीचे एक बहुत बड़ा परमानू परिक्षन किया है दावा किया जा रहा है कि इसराइल ने पिछले 120 घंटे में एरान में आय भुकम और परमानू बंका परिक्षन के दावों का सीक्रेट पता कर लिया है इसलिए बाइडन और नेतनियाहू ने 50 मिनट तक पून पर बाच्चीत के दौरान लगभग फाइनल कर दिया है कि अब इरान को 200 मिसाईल हमलों का जवाब जबरदस तरीके से दिया जाएगा बहले ये कियास लगाए जा रहे थे कि अमेरिका इसराइल पर दबाव बना चुपा है कि वो इरान के परमानू ठिकानू को तबाव नहीं करेगा लेकिन जब से अमेरिका को खूफिया जानकारी मिली है कि इरान ने भुकम क्यार में एटमी परिक्षन ही किया है तब से अमेरिका अब इसराइल को उसके एटमी ठिकानों पर हमला करने की हरी ज़ंडी दे चुका है ऐसा सूत्रों के जरीए दावे किये जा रहे हैं अब ये भी जान लीजे कि इरान ने 5 अक्तूबर को क्या किया था इसराइल के साथ बढ़ते संगर्ज के बीच 5 अक्तूबर को इरान के सिमनान प्रांथ में रिक्टर पैमाने पर 4.6 तीवरता का भुकम दर्ज किया गया भुकम का केंद्र कतित तोर पर सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक इरानी न्यूकलियर एनरजी प्लांट के करीब था इरान के सिमनान प्रांथ के कावीर रिगिस्तान में इरान ने परमानू परिक्षन किया है ऐसे अब दावे किये जा रहे हैं भुकम के समय और परमानू सुविधा के करीब होने के कारण इस बात की अठकले लगाई जा रही है कि इरान ने परमानू बम का परिक्षन किया है दावों के मताबिक भुकम का केंदर सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक इरानी न्यूकलियर एनर्जी प्लांट के करीब था बुकम के दौरान जिस तरहां की लहरे जमीन में उठती हैं ये लहरे वैसी नहीं थी ये लहरे वैसी थी जैसी न्यूकलियर विस्पोर्ट के बाद जमीन पर चलती है इसलिए दुनिया भर के रक्षा एक्सपर्स और विग्यानिक ये दावा कर रहे हैं कि इरान ने परमाणू परिक्षन किया है इरान ने इन दावों का खंडन नहीं किया है जिसमें दावा किया जा रहा है कि इरान ने आटम बम का टेस्ट किया है यूनिट 9900 का वार प्लैन इरान पर अद्रिश्य हमला इरान पर इसराइल एक बड़ा हमला करने जा रहा है इसमें हवा और समुंदर के रास्ते सबसे बड़े भीशन हमले होंगे एक अक्तूबर को जब इरान ने बलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमला किया था तो उस वक्त इरान की हाइपर सौनिक मिसाइल पते बन और पते टू ने इसराइली सहने ठिकानों को काफी नुकसान पहुचाया था उस वक्त इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम, आयरन डोम, एरो टू, एरो त्री और डेविट स्लिंग सभी इरानी मिसाईलों को रोक नहीं पाये थे लेकर इसराइल के रक्षामंत्री का साब कहना है कि एरान का मिसाईल हमला नाकाम रहा है और अब हम उन पर हमला करने जा रहे हैं जर्द देखे इसराइल डिफेंस पोस की जासूसी यूनिट 9900 को लेकर रक्षामंत्री यॉफ गैलिंट क्या कह रहे हैं खबरों के मताबिक इसराइल के रक्षामंत्री यॉफ गैलिंट ने आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 के कमांडर्स से बाच्चीत किये दावा किया गया है कि इरान पर जबरदस्थ हमले का प्लैन आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 ने बनाया है जिसने 200 बैलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमले का निद्रित किया था खबरे ये भी हैं कि आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 का वार प्लैन इतना जबरदस्त है कि इसराइल के रक्षामंत्री ने इशारों ही इशारों में कह दिया है कि इसराइल अब इरान पर ऐसा हमला करने जा रहा है कि इरान को पता ही नहीं चलेगा कि क्या हुआ कब हुआ और कैसे हुआ अब सवाल उकता है कि क्या इसराइल से 2000 किलोमेटर गुरी पर मौजूद इरान पर हमला करना इतना असान होगा क्योंकि इरान की मिसाइल पावर जबरदस्त है इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई भी 4 अक्तूबर को दावा कर चुके हैं कि इरान का मिसाइल हमला शानदार रहा है लगबग 5 साल बाद हजारों इरानियों के बीच में खामनेई ने एलान कि ये तो अभी इसराइल ने इरान का मिसाइल ट्रेलर देखा है अगर जरूरत पड़ी तो इरान इसराइल के वजूद को मिटाने के लिए बहुत बड़ा मिसाइल हमला कर सकता है अब ऐसे हालात में सवाल उटता है कि क्या इसराइल इरान पर भीशन हमला करने का जोके मुठा सकता है इसराइली मीडिया के मताबिक अगर इसराइल हमला नहीं करेगा तो आने वाले पांच से दस सालों में इसराइल का वजूद ही मिट जाएगा और अगर इसराइल एरान को तभा कर देता है तो इसराइल अगले 10 सालों में पूरे मिडिली स्ट में सूपर पावर बन जाएगा